नमस्कार दोस्तों, भाइयों, बहनों, मित्रों एवं प्रिय दर्शकों, आप सभी का स्वागत इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिपार्टमेंट ऑफ Post Office, यानी कि भारत के अंदर, india कंट्री में, यहाँ पर आपकी पूरे देश भर में Post Office के अंदर आप समझते होंगे डाक सेवा, भारतीय डाक के अंदर यहाँ पर आपके अलग-अलग पोस्टों पर जॉब निकाल दी गई है, जो कि Govt. of India के मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन, यानी कि कम्युनिकेशन मतलब हो जाता है वार्तालाप, यानी हम जो बातें करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं, उसका मिनिस्ट्री है। और ये जो मिनिस्ट्री है, सपोज मानिए आपको अपनी कोई Post Office से कोई चीज़ भेजनी होगी, डाक सेवा के थ्रू भेजनी है, तो उसके लिए आप प्राइवेट में तो आप कर ही सकते हैं, और गवर्नमेंट में जो भारतीय डाक है, यानी जो Indian Post है, जो कि गवर्नमेंट का है, मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंदर, यहाँ पर भारत सरकार के द्वारा यहाँ पर कम से कम 1900 के लगभग लगभग जॉब निकाली गई हैं। 1899 इतनी वैकेंसियाँ निकाली गई हैं Govt. of India की तरफ से, जिसके बारे में सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। जो भी इसके लिए सक्षम होगा, eligible होगा और अपनी Qualification रख रहा होगा तो वो Apply कर सकेगा। क्या Qualification है हम बताएंगे आपको, क्या इसमें 10th pass, 12th pass, graduate, क्या Qualification है भाई वो जानेंगे। साथ में जानेंगे इसमें Salary क्या मिल रही है, कौन-कौन से पोस्ट हैं, क्या काम है, पोस्टों के नाम क्या है, फॉर्म की डेट्स क्या है, फॉर्म की Fees क्या है, eligibility के हिसाब से क्या all india में हम कभी कहीं से भी Apply कर सकते हैं या फिर हमारा स्पेसिफिक किसी जगह का होना ज़रूरी होगा, ये सारी जानकारियाँ। सिलेक्शन प्रोसीजर में कोई एग्ज़ाम होगा या डायरेक्ट आपका recruitment रहेगा ये, जो कि आपके Qualification के बेस पर होगा। सारी जानकारियाँ इस जॉब से जुड़ी हुई आपको इस वीडियो में मिलने वाली हैं। आप पूरे वीडियो को अगर आखिर तक देखते हैं तो आपको सारी कुछ समझ आ जाने वाला है इस जॉब के बारे में। आप देख सकते हैं 1899 लोगों को यहाँ पे जॉब मिल जाएगी Indian Post के अंदर, यानी कि भारतीय डाक के अंदर, जो कि सरकारी जॉब रहेंगी सारी की सारी। और फॉर्म का लिंक और इसके इस जॉब से जुड़े हुए सारे जो लिंक हैं वो वीडियो के सही नीचे आपको दे दिए गए हैं, वहाँ से आप जाकर इसको चेक कर सकते हैं। चलिए हम चलते हैं notification की तरफ। all india है दोस्तों, आप हरियाणा से होंगे, अगर मेघालय से होंगे, कर्नाटका से होंगे, वेस्ट बंगाल से होंगे, तेलंगाना, त्रिपुरा, किसी भी जगह से india में, तो आप सभी के लिए जॉब रहेगी, क्योंकि ये Govt. of India के द्वारा दी जाने वाली जॉब है। बात करते हैं कौन-कौन से सर्कल में क्या-क्या वैकेंसी है। सर्कल मतलब हो जाता है एरिया को सर्कल बोला जाता है, सर्कल और डिवीज़न। अगर आप जानना चाहें, जैसे कि हम अगर जिला बोलते हैं, हम किसी राज्य के अंदर किसी एरिया को अगर हम बोल रहे हैं सिटी, प्लेस, जिला, उसी तरीके से डाक की भाषा में, यानी कि, अ, india डाक की जो वो लोग यूज़ करते हैं जिस वर्ड को, तो वो वहाँ पर यूज़ करते हैं सर्कल और डिवीज़न, यानी कि डिवीज़न और सर्कल आपके ज़िले और एरियाज को ही कहा जाता है, जिसके बारे में आपको बताऊंगा कि किस जगह पे किस एरिया में कितनी वैकेंसी इस बार दी गई हैं। गवर्नमेंट ऑफ india ने जो यहाँ पर दिया है उसके अंदर बता दूँ, meritorious sports person in the department of department of post in the cadre of postal assistant. यहाँ पर ये जो पोस्टें हैं, ये सारी वैकेंसी स्पोर्ट पर्सन को दी जा रही है। वो लोग जो खिलाड़ी होंगे, जो खेल रहे होंगे, वो अलग अलग जगह पे किसी ना किसी स्पोर्ट में खेल चुके होंगे, फुटबॉल, क्रिकेट या जो भी स्पोर्ट होंगे उसके नाम आपको दिखाने वाला हूँ मैं। तो ये स्पोर्ट्स पर्सन के लिए रहेंगी, यानी कि ये सिर्फ स्पोर्ट्स पर्सन के लिए in the department post office के डिपार्टमेंट में होने वाली है इन पोस्टों पर। मतलब ये सिर्फ, या अगर आप मान लीजिए जनरल ऐसी कैंडिडेट हैं या ऐसे लोग हैं जो कि स्पोर्ट पर्सन नहीं है, तो उनके लिए जॉब नहीं होगी। ये चीज़ आपको बता दूं, ऑल india रहेगी, लेकिन स्पोर्ट्स पर्सन यानी कि आप अगर india कंट्री के नागरिक हैं और साथ ही आप अगर किसी ना किसी खेल में खेल चुके हैं और बड़े-बड़े लेवल तक खेले हैं, आप अगर डिस्ट्रिक्ट, नेशनल, इंटरनेशनल लेवल तक भी गए हैं उस स्पोर्ट में, तो आपके लिए जॉब होने वाली है। पोस्टों की बात करें तो यहाँ पर पोस्टल assistant को दे रहे हैं पोस्ट, आपका शॉर्टिंग, शॉर्टिंग assistant रहेगा, पोस्टमैन रहेगा, mail guard होगा और मल्टीटास्किंग स्टाफ होगा, mts, ये सारे पोस्ट रहेंगे। फॉर्म के डेट्स की बात करें तो फॉर्म आपका टेंथ दस तारीख से इसी महीने में चालू होगा और ग्यारह और यहाँ पर नौ, नौ बारह यानी कि आपका नौ दिसंबर तक फॉर्म क्लोज कर देंगे। और इसके बाद आपको बता रहे हैं कि दस से बारह, दस से चौदह दिसंबर में आप इसमें करेक्शन कर सकते हैं फॉर्म में, जो भी आपसे गलती होगी कुछ चीज़ों को छोड़कर आप जानकारियों में चेंज कर सकते हैं जो आप फॉर्म में दे रहे हैं। ये पोस्ट है ग्रुप सी की पोस्ट है भाई, और भाई बहन जो भी Apply कर रहे हो, और इसमें ये ग्रुप सी में पोस्टें आती हैं सारी। और इन्होंने एक चीज़ और यहाँ पर एक बोली गई है यहाँ पर स्केल ऑफ पे, यानी कि Salary जो रहेगी, सबसे ज़्यादा अगर बात करें, सबसे ज़्यादा यहाँ पर assistant को Salary मिलेगी जो पच्चीस हज़ार से लेके इक्यासी हज़ार तक मिलेगी, ये हर महीने की होगी। जैसे कि आप अगर एक महीने यहाँ काम करते हैं तो आपको पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार रुपये तक मिल रहा होगा, यानी कि आप कह सकते हैं कि आपको छब्बीस से सत्ताईस हज़ार रुपये मिनिमम मिलेगा लगते के साथ ही जॉब पर। और धीरे धीरे ये बढ़ते बढ़ते आपका एक समय पर चालीस पचास हज़ार भी होगा, साठ हज़ार भी होगा, सत्तर अस्सी हज़ार तक भी जाएगा पोस्टल assistant के पोस्ट पर। सॉर्टिंग assistant को पच्चीस हज़ार रुपये दे, दे दिए जाएंगे यहाँ से और इक्यासी हज़ार तक उसको ले जाया जाएगा उसके काम के बेस पर। पे स्केल इन द पेट जो आपको बोला गया ये ये सेंट्रल सिविल सिविल सर्विस जो है ना, उसके हिसाब से ये रूल 2016 का है, उसके हिसाब से आपका ये Salary बनाया गया है। रूल जो बनाए गए थे गवर्नमेंट के द्वारा सबसे कम अगर बात करें तो mts को कम सैलरी है, अट्ठारह हज़ार है। अगर हम देखें तो अट्ठारह हज़ार भी और ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है, अट्ठारह और इक्कीस हज़ार में आप देख सकते हैं। mail guard को इक्कीस हज़ार सात सौ दे रहे हैं, posman को सेम वही दे रहे हैं। सबसे कम mts को दे रहे हैं अट्ठारह हज़ार रुपये से लेके छप्पन हज़ार रुपये तक देंगे। वैकेंसी की बात करें तो ये वैकेंसी आपकी सर्कल वाइज मैं आपको बताने वाला हूँ किस जगह की कितनी है। एज की आपको बता देता हूँ एज क्या रहेगी। यहाँ पर आपकी mts में तो 25 मैक्सिमम है और 18 मिनिमम है सब पोस्टों के लिए, लेकिन मैक्सिमम में mts में 25 रहेगा, बाकी पोस्टों में 27 रहेगा। अब 27 से ऊपर वाले फॉर्म नहीं भरेंगे, 27 कंप्लीटेड वाले भी फॉर्म नहीं भरेंगे। पाँच साल का एस सी एस टी को अपर एज में रिलैक्सेशन है और इसके अलावा इन्होंने बोला है दस साल का यहाँ पर इन्होंने बोला है in each case in addition relaxation upper age five year. S C S T में भाई दस साल का है, अगर आप किसी रिजर्वेशन में नहीं आते लेकिन आप स्पोर्ट पर्सन तो है ना, तो आपको पाँच साल वहाँ से मिल जाएंगे अपर एज में, यानी कि आपको अपने स्पोर्ट का फ़ायदा भी मिल रहा है और जो यहाँ पे एज इन्होंने दी है ये भी रहेगा, मतलब कि सत्ताईस के बजाय आप सभी का यहाँ पर हो जाएगा बत्तीस। लेकिन जो एस सी एस टी में आते हैं ना, उनको मैं बताना चाहता हूँ, जो S C S T category में है या किसी रिजर्वेशन में है तो उनका वहाँ पर दस साल एक्स्ट्रा हो जाएगा। Educational and other qualification required क्या क्या है भाई, तो सबसे पहले पोस्टल assistant और सॉर्टिंग assistant में बोल रहे हैं कि बैचलर डिग्री अगर आपने करा है किसी भी यूनिवर्सिटी से तो आप Apply कर सकते हैं। आपको वर्किंग मतलब आपको कंप्यूटर चलाना आना चाहिए। posman और mail guard के लिए बोल रहे हैं बारहवीं पास चाहिए इनको, सिर्फ किसी भी बोर्ड से, C B S E, I C S E, state board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan, Jharkhand, Orissa, कोई सा भी बोर्ड हो सकता है और कोई सा भी बोर्ड हो सकता है यहाँ पर, उससे आप अपना बारहवीं पास होने चाहिए। साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स किसी भी फील्ड से आप हो सकते हैं। आपको जो है ना, आपको एक अपना लोकल लैंग्वेज जो आपका कंसर्न्ड पोस्टल सर्कल होगा या डिवीज़न होगा as one of the subject in tenth class में आपको आनी चाहिए। Local language of a postal circle और डिवीज़न सेल भी आपको आगे बताऊंगा किस सर्कल में या किस डिवीज़न में क्या लैंग्वेज बता रहे हैं। सपोज मानिए आप गुजरात में अगर लेंगे इस पोस्टिंग को, गुजरात के सर्कल में, तो वहाँ पे वहाँ पे आप जानते होंगे जैसे गुजराती गुजराती जो है वहाँ की लोकल लैंग्वेज है, तो वो आपको अपने टेंथ में पढ़ी हुई हो, आपके टेंथ क्लास में आपने उसको उस लैंग्वेज को पढ़ा हुआ हो एक सब्जेक्ट के तौर पर तो रहेगा। हिंदी तो जनरली हर एरिया में रहेगा ही, तो हिंदी वालों के लिए तो काफ़ी फ़ायदा है, काफ़ी सर्कल के ऑप्शन रहेंगे उनके लिए।
इस और इन पोस्ट के लिए वर्किंग नॉलेज कंप्यूटर का चाहिए होगा, वैलिड लाइसेंस चाहिए होगा, क्योंकि पोस्टमैन जो होता है वो जाता है जगह जगह, जो भी पोस्टमैन जो होता है वो काम क्या करता है भाई, जगह जगह जाता है वो चीज़ें लेकर, जो भी आपके Documents होते हैं। वैलिड लाइसेंस उसका होना ज़रूरी है टू व्हीलर का या फिर L M V light motor vehicle का, for the post of postman only, सिर्फ पोस्टमैन के लिए, mail guard के लिए नहीं। पर्सन विद डिसेबिलिटी वाले यार उनको बोला गया है, उनके पास अगर लाइसेंस नहीं है तो भी वो ले लेंगे आप, आपको इस जॉब पर। चलिए भाई, ये चीज़ अभी बहुत लोगों का ये डाउट अड़ता है, फंसता है कि भाई हमें हमारे जो सर्कल का लैंग्वेज है ना, हमारे पोस्टल सर्कल का लैंग्वेज जो लोकल लैंग्वेज है वो हमें नहीं आता, या फिर हमें आता तो है लेकिन हमने उसका कभी एग्ज़ाम नहीं दिया, उसका हमने उसका कभी एग्ज़ाम नहीं दिया, तो हम ऐसे में क्या Apply कर सकते हैं? तो आप सभी Apply कर सकते हैं। फ़र्क ये है कि आपका इस एग्ज़ाम को बाद में ले लेंगे, बाद में आप दे सकते हैं इस एग्ज़ाम को अपने जॉब मिलने के बाद और इसको पास कर सकते हैं। तो आप सभी लोग eligible हैं इसमें। बाकी ये पॉइंट आप रीड कर लेना। mts में टेंथ पास चाहिए सिर्फ, Qualification ये रहेगा, कंप्यूटर आता है नहीं आता कोई दिक्कत नहीं है, टेंथ पास है तो आप Apply कर दीजिए। स्पोर्ट पर्सन ऐसा हो कि उसने अपने राज्य को या देश को रिप्रेजेंट करा हो, इंटरनेशनल लेवल पर कंपटीशन पे गया हो, नेशनल के पे गया है, स्टेट के लेवल पे भी खेला है तो अच्छी बात है, किसी भी स्पोर्ट्स में, गेम में, जो कि पैरा सेवन में मेंशन रहेंगी यहाँ पर, या उसने अपने यूनिवर्सिटी को अपने रिप्रेजेंट करा हो अपने थ्रू, वो सभी लोग Apply कर सकते हैं। सारे कंडीशन यहाँ पर मेंशन है, आप इसको रीड कर लेना। कौन कौन which qualify for appointment of, अच्छा ठीक है, तो आपको बोला गया अगर आप आर्चरी और अट्टिया एटिया पेटिया ये स्पोर्ट है भाई, और बॉल, बैडमिंटन, बास्केटबॉल और body building, bridge, chess, cycling, deaf sports और एथलेटिक्स, बैडमिंटन, बेसबॉल, और ये सारे जो स्पोर्ट्स आपके लिखे हुए हैं, अगर आप इन स्पोर्ट्स में कहीं ना कहीं क्वालिफाई कर चुके हैं, अगर आपने ये स्पोर्ट में खेले होंगे तो आप ही तभी आप Apply कर सकते हैं। काफ़ी लंबी लिस्ट है इसमें, आप देखेंगे तो गोल्फ और हैंड बॉल, आई हॉकी, कबड्डी भी है और कूडो भी है, मोटर स्पोर्ट्स भी है। आप देख सकते हैं कितनी लंबी लिस्ट है भाई, 65 ऐसे स्पोर्ट है जिनको इंक्लूड करा जा रहा है। ये सारे स्पोर्ट्स में जितने भी लोग गए होंगे वो सभी Apply कर सकते हैं। आप कंडीशन रीड कर लेना। लिस्ट ऑफ अथॉरिटीज़ बताई गई है, competent to award certificates on eligibility for recruitment of, ठीक है भाई, इन्होंने बोला है Authority awarding certificate, international competition के लेवल पर अगर आपको secretary of the national federation of the game concern की तरफ से आपको सर्टिफिकेट मिला होगा तो आप eligible रहेंगे। नेशनल कंपटीशन के लेवल पर आपको जो सर्टिफिकेट मिला होगा या तो वो आपको नेशनल फेडरेशन ऑफ सेक्रेटरी की तरफ से मिला होगा या फिर आपको state association of the game की तरफ से मिला होगा, तभी आप इसमें eligible रहेंगे। तो आप ये भी याद रखिएगा, आपके स्पोर्ट का जो सर्टिफिकेट होगा ना वो इन अथॉरिटीज़ के द्वारा मिला हुआ हो तभी आप यहाँ पर eligible रहने वाले हैं। मोड ऑफ सिलेक्शन में बोल रहे हैं ये, इन्होंने एक चीज़ क्या बोली है, इन्होंने बोला है सिलेक्शन होगा, मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी यहाँ पर। हाँ भाई, यहाँ कोई एग्जाम नहीं ले रहे हैं, यहाँ पर आपका सिंपल आपका जो भी Qualification है, आपने जो भी स्पोर्ट खेले होंगे तो इसीलिए आप समझिए ना, स्पोर्ट पर्सन को पर्सन को यहाँ पर जॉब दे रहे हैं तो आप सिंपल आप समझ सकते हैं कोई एग्जाम नहीं लेंगे ये आपसे, ये आपके सारे जो आपका रिकॉर्ड रहा होगा स्पोर्ट का उसके बेस पर रिक्रूट कर लेंगे। Order of preference of sports achievement for preparation of provisional merit list. First preference will be given to those candidate who have, जिन्होंने इन कंट्री को रिप्रेजेंट करा होगा ना इंटरनेशनल कंपटीशन में, वो लोग पहले सिलेक्ट करे जाएंगे। फिर उस तरीके से रहेगा कंट्री, फिर स्टेट, फिर डिस्ट्रिक्ट, और ये तरीके से घटेगा। लास्ट लेवल यहाँ पर शायद स्टेट ही है, उसके नीचे का नहीं था। सेकंड में आप देख सकते हैं यूनिवर्सिटी और ये सारे लोग, तो इस तरीके से आपका होने वाला है। मतलब सबसे ज़्यादा चांस कंट्री लेवल पे जो खेला होगा, खेल जो भी स्पोर्ट में गया होगा उसको मिलेगा सबसे पहले, उसके चांस ज़्यादा होंगे ये जॉब मिलने के। How to Apply के लिए मैं लिंक जो मैं आपको देने वाला हूँ जो कि 10 तारीख को आ रहा है, तब आप इसमें फॉर्म Apply कर सकते हैं। दूसरा, पहले रजिस्ट्रेशन कर लेना Indian Post Office के website पे, उसके बाद अपने फॉर्म की तरफ बढ़ना, वहाँ पे आप पोस्ट सिलेक्ट करना। आपको अपना एक पोस्ट प्रेफरेंस देना होगा कि आपको कौन सा पोस्ट चाहिए। आप अगर मान लीजिए आपके पास सारी Qualifications है सारे पोस्ट के हिसाब से, जो कि मैक्सिमम आप देख रहे थे ग्रेजुएशन थी, तो आप ग्रेजुएशन जो ग्रेजुएट होंगे वो तो सबके लिए eligible है, तो वो अपनी प्रेफरेंस दे दें कि किस पोस्ट पे उनको पहले जॉब चाहिए, तो आपके प्रेफरेंस के बेस पर आपको जॉब दी जाएगी। क्लोजिंग डेट मैंने फॉर्म की बता दी है आपको। फॉर्म का Fees हंड्रेड रुपीज़ लिया जाएगा। अगर आप वुमेन कैंडिडेट Apply कर रहे हैं या फिर आप एस सी एस टी में आ रहे हैं, डिसेबिलिटीज़ में आ रहे हैं, ई डब्ल्यू एस में आ रहे हैं, तो आपको Fees नहीं देना होगा। यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट होगा। बहुत सारे ऑप्शन होते हैं ऑनलाइन में, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और, और भी बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर दिए जाते हैं।
फॉर्म के करेक्शन के लिए कुछ जानकारियाँ यहाँ पर बताई गई हैं आपको कि आप किन चीज़ों में करेक्शन कर सकते हैं, उसके रिलेटेड जानकारी यहाँ दी गई है। यहाँ पर बोला गया है कि जो प्रोविजनल लिस्ट होगी ना, उसके आने के बाद आपको अपने वेरिफिकेशन के समय, डॉक्यूमेंट डीवी के समय आपको ये सारे डॉक्यूमेंट दिखाने हैं, जिसके अंदर आपका Qualification के डॉक्यूमेंट होंगे, कंप्यूटर नॉलेज है उसके डॉक्यूमेंट होंगे, डीओबी के डॉक्यूमेंट रहेंगे, कैटेगरी के डॉक्यूमेंट होंगे। ये सारी चीज़ें आपको दिखानी है। कोई एग्ज़ाम नहीं है भाई, सिंपल सी कितनी अच्छी जॉब है यार, कोई एग्ज़ाम ही नहीं ले रहे। स्पोर्ट पर्सन के पास अपनी खुद की जो खेल उसने कोई भी स्पोर्ट खेला होगा तो उसके भी आप पर वो यहाँ सिलेक्ट हो जाएगा, तो काफ़ी अच्छी जॉब रहेगी ये। सर्कल वाइज हम वैकेंसी देख लेते हैं। andhra pradesh में इन्होंने बोला है, andhra pradesh राज्य में या अब देखिए सर्कल ये बोलते हैं, एक राज्य को सर्कल बोल देते हैं, और डिवीज़न उन जिलाओं जो जगहें होती हैं एक राज्य में उसको ये लोग डिवीज़न बोल देते हैं अपने post office के लैंग्वेज में। सिंपल सी बात है। andhra pradesh राज्य में यहाँ पर पोस्टल assistant की सत्ताईस वैकेंसी हैं, mts की सत्रह है, mail guard यहाँ पर इनको चाहिए नहीं, posman पंद्रह चाहिए, शॉर्टिंग assistant इनको चाहिए दो। असम में पोस्टल assistant की जॉब नहीं है, शॉर्टिंग assistant की तो है, posman की दो हैं और mts में चार हैं। mail guard में वैकेंसी एक भी नहीं दे रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर इनको ज़रूरत ही नहीं है mail guard की। बिहार में सिर्फ इन दोनों पोस्ट पर ज़रूरत है। छत्तीसगढ़ में आप देख सकते हैं, दिल्ली में आप देख लेंगे, तो आप अलग-अलग सर्कल में अलग-अलग स्टेट में अपनी अपनी देख सकते हैं क्या वैकेंसियाँ हैं। इससे आपको पता लगेगा कि क्या स्थिति आपके राज्य में चल रही है इन recruitment में, कि आपकी ज़रूरत कितनी हो रही है इधर post office में। महाराष्ट्र में भाई, महाराष्ट्र में काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी देखने को मिल रही है mts के अंदर। 131 mts डायरेक्ट ले रहे हैं महाराष्ट्र में, और ये लोग यहाँ पर जो आपका posman है वो भी यहाँ पर 90 ले रहे हैं। तमिलनाडु में भी काफ़ी अच्छी वैकेंसी देखने को दिख रही है यहाँ पे हमें। तो ये टोटल वैकेंसी हो गई आपकी। लोकल लैंग्वेज क्या रहेगी andhra pradesh की बोला गया इन्होंने। आ, जैसे इन्होंने एक चीज़ बोली है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ज्योग्राफिकल एरिया जो है ना राज्य का, या फिर यूनियन टेरिटरी जो कवर्ड होती है इस पोस्टल सर्कल के अंदर, वो बता देता हूँ। andhra pradesh में तो यनाम डिस्ट्रिक्ट आ रहा है, जो पुडुचेरी जगह का यनाम डिस्ट्रिक्ट है ना, वो andhra pradesh के यू आ, ज्योग्राफिकल एरिया में आता है, मतलब कि andhra pradesh जो है ना और पुडुचेरी जो यूनियन टेरिटरी है india का, और तो पुडुचेरी के अंदर एक यनाम नाम का डिस्ट्रिक्ट है, उस वो जगह जो है वो आपका यूनियन टेरिटरी जो है आपकी ये andhra pradesh रीजन के पास ही आती है, इस वजह से इन्होंने बोला है। तो ये andhra pradesh जगह के लिए बोल रहे हैं कि तेलुगु लोकल लैंग्वेज रहेगी, आप अगर तेलुगु लैंग्वेज जानते हैं तभी आप इस जगह पर Apply कर सकते हैं इस वाले सर्कल पर। दूसरा ये बोल रहे हैं अगर आपको तेलुगु लैंग्वेज नहीं भी आती है इस जगह पे Apply करने के लिए तो आप वेट कर लीजिए, वेट कर लीजिए मतलब फॉर्म में तो Apply कर दीजिए, लेकिन जॉब मिलने के बाद अपॉइंटमेंट आपको जैसे ही मिल जाता है जॉब का, उसके बाद ये सारे डॉक्यूमेंट आप दिखा दीजिए, इस एग्ज़ाम को कहीं ना कहीं दे दीजिए लोकल लैंग्वेज इस एग्ज़ाम को, और आप कर दीजिए। अभी लोकल लैंग्वेज जो लोग दे चुके हैं वो कौन सा वैलिड होगा, आप अपने टेंथ या ट्वेल्थ जो भी आपका मैट्रिकुलेशन हुआ था तब आपने अगर इस लैंग्वेज को अपने एक सब्जेक्ट के तौर पर स्टडी करा होगा और पास करा होगा तो आप लोग Apply कर सकेंगे। अगर मान लीजिए आपने इस एग्ज़ाम को अभी तक नहीं दिया है, इस लैंग्वेज के लोकल लैंग्वेज जो तेलुगु है इसका एग्ज़ाम अगर आपने अभी तक नहीं दिया है तो आपको कहना चाहता हूँ आप इस एग्ज़ाम को दे देना जॉब मिलने के बाद, ये भी आप कर सकते हैं। इन्होंने ये नोटिस में दिया था साहब। असम की यहाँ पर असामीज़ और बंगाली और बोडो रहेगी। अभी कुछ लोग ये भी कहते हैं कि भाई हिंदी लैंग्वेज कॉमन कर देते हैं हर जगह पर, तो वो इसलिए नहीं करी ना कि भाई लोकल लैंग्वेज तभी तो कह रहे हैं इसको कि आप अगर उस जगह पर सर्विस देने जा रहे हैं और आपको वहाँ की लोकल लैंग्वेज नहीं आ रही तो आपस में आप कैसे समझेंगे वहाँ पर लोग क्या बात कर रहे हैं, क्या हो रहा है, आपको कुछ समझ ही नहीं आएगा, आप कैसे Work कर पाएंगे उस एरिया में, उस जगह पर। इस वजह से ये लोग कह रहे हैं कि बिहार में आप देख लीजिए, बिहार में भोजपुरी कर सकते थे, बिहारी कर सकते थे, इन्होंने हिंदी कर दिया। ये इसीलिए करा इन्होंने कि हिंदी भोज वो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं हो रही है, मतलब कि आप बिहार, बिहार राज्य में हिंदी लैंग्वेज के बेस पर भी आप आसानी से Work कर पाएंगे इस पोस्ट पे, इसलिए इन्होंने हिंदी लैंग्वेज को यहाँ पर दे दिया है। सेम छत्तीसगढ़ में ये हिंदी बोल रहे हैं, दिल्ली में भी हिंदी कर दिया है। गुजरात में तो आप देखिए गुजराती लैंग्वेज ज़रूरी रहेगा लोकल लैंग्वेज के तौर पर, यानी ज़रूरी होगी उस कैंडिडेट को जो उस जगह के लिए फॉर्म Apply कर रहा है। हरियाणा और हिमाचल प्रदेश, जम्मू में उर्दू चाहिए होगी, जम्मू में, झारखंड में हिंदी रहेगी। अगर हम बात करें ना तो ओवरऑल हिंदी को ही ज़्यादा प्रेफरेंस रखी गई है, क्योंकि india में ज़्यादा जगहों पर हिंदी बोली जाती है, फिर उसके बाद इंग्लिश को प्रेफर करते हैं लोग और फिर अपने जगह जगह की लैंग्वेजों को प्रेफर करते हैं। अब बात करते हैं फॉर्म की, तो ये फॉर्म किस चीज़ का है, national federation national association of, ये उनके लिए जो रिप्रेजेंट कर रहे होंगे india को, अपना रिप्रेजेंट करा होगा इंटरनेशनल कंपटीशन में, चाहे आपने क्रिकेट खेला हो, फुटबॉल खेला हो, वॉलीबॉल, जो भी स्पोर्ट आपने ऊपर लिस्ट में देखे, अगर आपने india के अंदर नेशनल इंटरनेशनल लेवल तक, अगर आप इंटरनेशनल लेवल तक गए हैं और india की तरफ से खेलने वाले खिलाड़ी होंगे तो आपके पास ये वाला फॉर्म होना चाहिए, ये वाला सर्टिफिकेट होना चाहिए जिसमें लिखा होगा सर्टिफाइड that, ये जो भी कैंडिडेट का नाम होगा, बाकी जानकारियाँ सारी मेंशन होकर ये रहेगा ये वाला फॉर्म। सेकंड फॉर्म होगा स्टेट लेवल पर रिप्रेजेंट करने वालों का, वो ये है।
ये यूनिवर्सिटी को किसी ने रिप्रेजेंट करा होगा तो उनका फॉर्म ये है। स्टेट स्कूल टीम को रिप्रेजेंट करने वालों का ये रहेगा। ये physical efficiency performance conducted by the, तो ये उनके लिए रहेगा, यानी कि ये सर्टिफिकेट रहेगा कि आप सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर ग्रुप सी के अंदर सर्विस काम कर रहे हैं इस पोस्ट पर और फिर आपको Apply करना है, तो आप इस पर इस फॉर्म को भरना। ये आपका कास्ट फॉर्म हो जाएगा, ये फॉर्म दिया गया है आपके। एस सी एस टी का फॉर्म ये रहेगा आपका, ये वाला कैटेगरी फॉर्म है, ये ओ बी सी का फॉर्म और ये ई डब्ल्यू एस का फॉर्म। तो सारी जानकारी आपको बता दी है, इसमें कोई एग्जाम नहीं है भाई। आपके जो आपके पास Qualification है, अचीवमेंट्स है अपने स्पोर्ट में, उसके बेस पर आपको फॉर्म भरना है और इस जॉब को लेना है। बाकी सारी जानकारी है, Salary और जो भी कुछ है वो सारा मैंने आपको बता दिया है। अपॉइंटमेंट लेटर के लिए ये लोग अपडेट करेंगे आपको, जैसे आप इसमें फॉर्म भर लेते हैं, फॉर्म के बाद दिसंबर के एंड तक आपको जाके बताएंगे ये कि आप आ जाइए, इसको अपने Documents सारे लेकर और हमें दिखाइए और अपने इस जॉब को लीजिए। ये ऐसा होने वाला है। तो india भर में आप सभी लोगों से कहता हूँ, पूरे देश में फैला दीजिए इस वीडियो को। हरियाणा, झारखंड, मेघालय, दमन एंड दीव, अंडमान एंड निकोबार, दिल्ली, punjab, वेस्ट बंगाल, कोई सा भी राज्य हो, कोई भी जगह हो india में, आप इसको फैलाइए। आप सभी के लिए जॉब रहेगी, स्पोर्ट पर्सन के लिए होगी सिर्फ। अगर मान लीजिए आप कहीं स्पोर्ट में नहीं खेले हैं और आप इसमें अपने टेंथ, ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन के बेस पे Apply करना चाह रहे हैं तो आप नहीं कर सकते हैं। आपके पास Qualification के अलावा स्पोर्ट पर्सन होना भी ज़रूरी रहेगा, तभी आप ये जॉब ले सकते हैं। कोई भी डाउट रहा हो कमेंट में बता सकेंगे आप। मिलेंगे आपसे दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।